Hello guys, Bindu food factory में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएँगे बेसन के झर वाले गिट्टे की करी। ये सब्जी मारवाड़ी डिश है, ये स्पेशल तो है ही और खाने में भी बहुत स्वादिष्ट है। आप भले ही कहीं पे भी रहते हों, ये सब्जी बहुत पसंद आएगी। आइए आज खाने के साथ बेसन के गट्टे की सब्जी बनाएँ। सबसे पहले गणेश जी को नमन। हमें चाहिए sabji ki Taree बनाने के लिए ये खट्टा दही 100 ग्राम। इस दही को हम मिक्सी जार में डाल देंगे। ये दही हमारा खट्टा है। इसमें अब हम डाल देंगे एक चम्मच बेसन। इससे क्या है कि दही हमारा फटेगा नहीं और सब्जी को बॉडी टेक्सचर अच्छा मिलेगा। आधा चम्मच हमने नमक डाल दी है, हल्दी कलर के लिए। ये है अजवाइन वन फोर टीस्पून, हरी मिर्च बारीक कटी हुई, बारीक कटा अदरक एक चम्मच। अब हम इस सारे सामान को ग्राइंड करेंगे करीबन 10 सेकंड के लिए। ये हमारा ग्राइंड हो गया है। अगला प्रोसेस है, एक कढ़ाई में फेंटा हुआ दही डाल देंगे। जार में पानी डालकर दही का लिक्विड निकाल लिया है। आप पानी के टेस्ट के मुताबिक खट्टा रख लें। इसे चख कर देखें कि आपको कितना खट्टा चाहिए। पानी हम इसमें खूब सारा डालेंगे क्योंकि सब्जी में हमें रसा चाहिए। सब्जी हम रसे वाली बना रहे हैं। sabji ki Taree को हम मीडियम टू लो फ्लेम पर उबाल आने देंगे। बीच बीच में चलाते रहेंगे ताकि दही की तरी फटे नहीं। इस तरी को हम पकने देते हैं और इधर दूसरी तरफ हम गिट्टे बनाने के लिए घोल बना लेंगे। घोल बनाने के लिए हमें चाहिए बेसन, ये एक बाउल है, अजवाइन, एक चुटकी, नमक one four teaspoon, one four teaspoon लाल मिर्च पाउडर, वन थर्ड चम्मच धनिया पाउडर। इन्हें मिला देते हैं। एक टीस्पून सरसों का तेल, इसे भी मिक्स करेंगे हल्का सा और पानी डालकर घोल बनाएँगे। हल्दी दो चुटकी, कलर भी अच्छा आता है। दो तीन मिनट फेंटेंगे। कंसिस्टेंसी हमें ऐसी ही चाहिए। sabji ki Taree में उबाल आ गया है। अब ये झाग आप देख रहे हैं ना, इन्हें हम निकाल देंगे। इन झाग की वजह से ही हमारे शरीर में यूरिक एसिड की दिक्कत रहती है, तो कई सब्जियां नहीं खा पाते हैं। झाग निकाल देने से स्वाद तो पड़ेगा ही, बेसन के गिट्टों की सब्जी भी खा सकते हैं। थोड़े झाग हम बाद में निकाल देंगे। झर से गट्टे बनाने के बाद अब हम इसमें बनाएंगे इस तरह से झर से गट्टे। ये गट्टे बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं और खाने में बहुत ही लाजवाब लगते हैं। ये एक चम्मच की सहायता से उबलते पानी में ही गट्टे बनाएंगे। ध्यान रहे sabji ki Taree का पानी पूरा ऐसे उबलता रहना चाहिए, तभी ये भजिया वाले गट्टे अच्छे बनेंगे। गैस हम हाई मीडियम पर ही रखेंगे। बेसनी गट्टे बन चुके हैं। झाग जो बन रहे हैं इन्हें हम फिर से निकाल देंगे। अब इन छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखेंगे तो सब्जी बहुत ही अच्छी बनकर तैयार होगी। हम आपको घर की तरह एक-एक बात बता रहे हैं। sabji ki Taree तेज गैस पर उबल रही है, पानी थोड़ा कम लग रहा है, पानी थोड़ा और डाल देंगे। अब हम तड़का तैयार कर लेते हैं। तड़का तैयार करने के लिए एक पैन में सरसों का तेल पका लिया है। राई वन थर्ड चम्मच, तेज़पत्ता, लौंग, कड़ी कड़ी पत्ते और साथ में सूखी लाल मिर्च। ये सात आठ कड़ी पत्ते हैं। कटा हुआ प्याज एक बड़े साइज़ का हमने प्याज कट कर लिया है बारीक बारीक। इसको हम अच्छे से भूनेंगे, क्रिस्पी होने तक रोस्ट करेंगे। प्याज जो है क्रिस्प होने शुरू हो गए हैं। अब इसमें हम डाल देंगे स्पाइसी वन थर्ड चम्मच नमक, हाफ़ चम्मच लाल मिर्च पाउडर, तीखी वाली मिर्ची है ये। अब इसको हम एक मिनट के लिए धीमी गैस पर पकाएंगे। नमक हमने कम ही डाला है क्योंकि नमक हमने तरी में भी डाला है और गट्टों में भी डाला है। आखिरी मसाला दो पिंच दालचीनी पाउडर, थोड़ा और पकाएंगे और फिर इसे अब हम डाल देंगे सब्जी में। और साथ में जाएगा हरा धनिया, जिससे कि टेस्ट और भी बढ़िया हो जाएगा। धनिए को हमने धो के काट लिया है छोटे छोटे पीसेस में, बारीक बारीक कट कर लिया है। धनिए का फ्लेवर बहुत ही बढ़िया लगता है। सर्व करने के लिए झर वाले गिट्टे भजिया शेप में तैयार है। ये सब्जी गर्मा गर्म चपाती या फिर पूरी हो चाहे परांठा, किसी के भी साथ खाएं। आप भी जल्दी से ये सब्जी बनाएं। अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों में। अगर इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस करें। Thank you for watching. आप सभी को मेरा राम राम जी।